हलो दोस्तों नमस्कार मारूती नंदन अकैडबी में आप सबी विद्यारतियों का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज हम बात करेंगे हमारे प्रश्न तीन की कम्प्यूटर को विबिन पीडियों की मुख्य विशेष्टाओं की विवेचना करना है और प्रतेक का उधारन के साथ हमें यहाँ पर अंसर देना है दोस्तों यहाँ पर हम समझेंगे सबसे पहले कि यह प्रश्न जो है दिसंबर 2002, 2005 और 2005 और 12 तक लगातार आया हुआ है यानि यहाँ प्रश्न हमारे लिए important प्रश्न है देखिए विवेचना करना है तो कंपिटर की सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कंपिटर के विकास को समझने के लिए इन्हें पांच पीडियों में बाटा गया है दोस्तों आप सभी को याद रखना है कंपिटर की पीडियां पांच परकार की है इनमें हम कंपुटरों को तकनीक में हुई प्रगती जानकारी प्राप्त करने में मदद मिल जाती है परते कंपुटर को मूलवू सिद्दान्तवा उनके किसी भाग के नवीन रूप में विक्सित किया गया है एक नई PD की शुरुवात होती है कंप्यूटर की PD को उनके काल याने पीरेड तथा प्रियोक्त तक्निकों में चार्ट में दर्शाया गया है आईए दोस्तों चार्ट समझ लेते हैं सबसे पहली PD के कंप्यूटर जो आए हैं उनमें सन 1946 से 56 तक क्या समयकाल दिया हुआ है और पहली तक्निक इसमें वेक्यूम ट्यूब का प्रियोग किया गया है दूसरी PD में 1956 से लेकर 1964 तक रही है जिसमें ट्रांजिस्टरों का प्रियोग किया गया है तीसरी PD सन 1964 से 1970 तक रही है जिसमें इंटिगरेटेड चिप याने IC चिप का प्रियोग किया गया है चोथी PD 1970 से 1985 जिसमें VLSI तक्निक का प्रियोग किया गया है और पांचवी PD 1985 से अब तक जो की ULSI with AI या काफी इंपोर्टन चीज होती है Artificial Intelligence का प्रियोग किया गया है आई हम प्रश्न को धीरे धीरे और अराम से समझने की कोशिश करते हैं सबसे पहले बात करते हैं पहली PD First Generation of Computer दोस्तों सन 1946 से 1956 तक विक्सित हुए कम्पीटरों को पहली PD के अंतरगत रखा गया है प्रारंब में यह कम्पीटर सेना और एकेडमिक छेतर में गणना यंतरों को विक्सित करने के लिए अमेरिका और यूरेब देशों की सरकारें आगया हैं आइनेक, एडसेक और एडवेक की सफलता के साथ कम्पीटर निर्माता और प्रियोगित करताओं के लिए एक वहद व्यपार के द्वार खुल गए सन 1946 में जेपी एकार्ट और जॉन मूचली ने एक कम्पीटर बनाया जिसका नाम था आइनेक आइनेक का फुल फॉर्म है Electronic, Numerical, Integrated and Calculator यहां दुनिया का सबसे पहला वहद इस तरका जनरल परपस इलेक्टरोनिक कम्पीटर था गणी तक जॉन वान न्यूमेन ने 1946 में एकार्ट और मूचली तथा गोल्ड स्टाइन और बर्क के साथ मिलकर एक कम्पीटर तयार गिया जिसमें किरियाओं के लिए निर्देशों को समू याने प्रोग्रामों को संग्रहत किया जा सकता था इसके बाद जो किरियाओं के लिए निर्देश के समू याने प्रोग्रामों को संग्रहत किया जा सकता था और इसके बाद नई किरियाओं के लिए नए प्रोग्राम संग्रहत किया जा सकता था सब-से पहले संझरहित प्रोग्राम कंप्यूटर प्रोग्राम जो है एट-सेक्षन उन्निस्सोग si8 में तयार हुआ याद रखेंगे सब-से पहला जो प्रोग्राम तयार हुआ वो एट-सेक्षन उन्निस्सोग when paralle कि यहां पर आप हम बात करेंगे प्रत्म IPD के कुछ कुछ गुन कि प्रत्म ela के मुख्य गुन जैसे निमलिखित इस प्रकार में हैं कि पुस्यें के कंप्युटर बैक्यूम ट्यूब का स्वेस्ट क्लिए बयोग किया लगातार विद्धुत का संबहन गरम होने के कारण जल्दी खराब हो जाते थे पहली पीडी के कम्पीटरों को एर कंडिशन में रखा जाता था दूसरा है कम्पीटर सिस्टम में इनपुट तथा आउटपुट के लिए पंच कार्ट का प्रियोग किया जाता था याद रखना है आपको पहली पीडी में जो कम्पीटर थे उनमें इनपुट और आउटपुट के लिए पंच कार्ट का प्रियोग किया जाता था इन पंच कार्डों की प्रोसेसिंग स्पीड बहुत कम होती थी तीसरा है पंच कार्ट से प्राप्त डेटा को प्रोग्राम को मैगनेटिक ड्रम पर संग्रहित किया जाता था चोथा प्रतम पीडी के कम्पीटरों को दो भाशाओं का प्रियोग प्रोग्राम लिखने में किया जाता था ये भाशाएं पहली होती थी मशीनी भाशा और दूसरी होती थी हमारी असेंबली भाशा पांचवा और अंतिम पर्थम पीडी के कम्पीटरों का प्रियोग कमर्शिल कम्प्यूटिंग जैसे वेतन पत्र बनाना, पेरोल, बिल्डिंग तथा अकाउंटिंग के लिए ही किया आता था क्योंकि उस समय कम्पीटर बहुत ही महंगे हुआ करते थे दोस्तों अगर यह वीडियो पसंद आया हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें लाइक करें हमारे यूट्यूब चैनल को और सब्सक्राइब कर लें अगले प्रेशन की अगर हम बात करें तो हम लोग पढ़ेंगे दुद्ति पीडी जो कि हमारी नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें आप लोग देख सकते हैं धन्यवाल